जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं, जब किसी को किडनी, यूरिन या फिर किडनी में स्टोन या फिर पथरी की समस्या रहता है, इसके अलावा और क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहता है मरीज को, इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप में साल्ट क्या पाया जाता है, ये सिरप पीना कैसे होता है, ये सिरप कितना एमएल कितना पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है, ये सिरप कौन पी सकता है, कौन नहीं पी सकता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। चलिए अब हम आपको इस सिरप में क्या साल्ट पाया जाता है इसके बारे में बताते हैं। जैसे कि जो इस सिरप में साल्ट पाया जाता है, पोटेशियम सिट्रेट, मैग्नीशियम सिट्रेट और विटामिन बी सिक्स का कॉम्बिनेशन होता है। जैसे कि इस सिरप का उपयोग यूरिन से जुड़ी हुई दिक्कत परेशानी को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये क्रीम दिया जाता है, या फिर अगर किसी के किडनी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, या फिर किसी के किडनी में पथरी की समस्या रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग यदि कोई व्यक्ति है किसी भी कारण से उसके यूरिन का जो पीएच है वो बढ़ गया है, जिसके कारण जब वो पेशाब करने के लिए जाता है तब उसे काफ़ी ज़्यादा जलन की समस्या रहता है, वो ठीक हो जाता है। जब कोई व्यक्ति पेशाब करने के लिए जाता है तब उसे बहुत ज़्यादा जलन की समस्या रहता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा पेशाब करते टाइम जो मरीज को जलन की समस्या रहता है वो ठीक हो जाता है इस सिरप से। और जैसे कि यदि कोई व्यक्ति है उसके यूरिन में किसी प्रकार का इन्फेक्शन आ जाता है, उसके कारण जैसे कि वो पेशाब करने के लिए जाता है तब उसे बहुत ज़्यादा जलन की समस्या होता है, या फिर पेशाब करते टाइम उसे काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, या फिर पेशाब करते टाइम पेशाब रुक रुक के पेशाब करता है वो, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग यदि किसी व्यक्ति के किडनी में पथरी की समस्या रहती है यानी स्टोन की समस्या रहती है तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जैसे कि जो इस सिरप का मुख्य काम होता है, जैसे कि अगर किसी के पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन की समस्या रहती है, पेशाब करते टाइम पेशाब रुक रुक करके आता है, या फिर हम कह सकते हैं पेशाब में बहुत ज़्यादा पीलापन देखने को मिलता है, तब इन समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा यूरिन इन्फेक्शन की समस्या में ये सिरप पीने के लिए देते हैं। और जैसे कि यदि किसी के किडनी में पथरी की समस्या रहती है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं जब किसी व्यक्ति को पथरी की समस्या रहती है तब उस जो पथरी की प्रॉब्लम है उसे ठीक करने के लिए ये सिरप डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस सिरप का डोज क्या होता है। जैसे कि जो सिरप का डोज होता है ये डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसकी दिक्कत परेशानी को देखते हुए बताते हैं। लेकिन एडल्ट का जो इस सिरप का डोज होता है, ये सिरप 10 एम एल आधे गिलास पानी में डाल करके पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। ये सिरप दिन में दो से तीन बार पीने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि इस सिरप का कोई खास साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया है, फिर भी कुछ लोगों में जो इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट देखा गया है, जैसे कि उस व्यक्ति के पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रह सकती है और जैसे कि आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, आपका जी मचला सकता है, आपके पेट में दर्द की समस्या रह सकती है। इसके अलावा अगर आपको और भी कोई साइड इफ़ेक्ट या फिर दिक्कत परेशानी दिखे तो ये सिरप तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें। इसके अलावा अगर आपको और भी कोई दिक्कत परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें, फिर कोई दवा इंजेक्शन आप उपयोग करें।